हेलो एवरीवन, तो हमारे पिछले वीडियोस में आपने देखा कि ऐप डाउनलोड कैसे करते हैं, उसको इंस्टॉल कैसे करते हैं, लॉगिन कैसे करते हैं, पंच इन और पंच आउट कैसे करते हैं, पीटीपी कैसे अपडेट होती है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो सारी चीज़ें समझने के लिए हमारे और भी वीडियोस आप देखिए। तो अभी जो हम वीडियो में दिखाने वाले हैं कि कैसे इस ऐप में लाइनर के जैसा डेटा आपको मिलता है। जैसे अभी एजेंसी से सुपरवाइजर या टेली कॉलर आपको एक लाइनर प्रिंट देता है, वो लाइनर प्रिंट एक ए फोर शीट में आपको आठ दस कॉलम मिलते हैं। उसमें कस्टमर का नाम, उसका mobile number, loan number, customer का एड्रेस और ईएमआई प्रोडक्ट, बकेट पॉश और उसके प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन। तो आपको ऐसे करके आठ दस कॉलम उसमें मिलते हैं। लाइनर के हिसाब से आप काम करते हैं, तो जो भी आप काम करते हैं वो लाइनर में लिखते जाते हैं। तो ऐसा अभी आपका प्रोसेस बना हुआ है, लेकिन हमारा ये ऐप यूज़ करने के बाद आपको लाइनर की ज़रूरत ही नहीं है। देखिए लाइनर आपको कैसे दिखता है। इसमें यहाँ क्लिक करने के बाद जो माय एलोकेशन है, तो माय एलोकेशन में आपको जितने भी केस एलोकेट हुए हैं वो सारे केस का डेटा आ गया। तो आपको ऊपर दिखाता है कि total solve case and pending case. तो आपको टोटल 50 केस एलोकेटेड हैं। इसमें से 25 सॉल्व हो चुके हैं और 25 अभी पेंडिंग है। तो यहाँ एक फिल्टर है, इसमें हमने 11, 12 तरीके के फिल्टर दिए हुए हैं। तो फिल्टर यूज़ करके भी आप अपना दिन प्लान कर सकते हैं। यहाँ पे हमने फ्लो का फिल्टर यूज़ किया तो सिर्फ पेंडिंग केसेस का ही डेटा शो हो रहा है। अगला फिल्टर है पोर्टफोलियो। एक एग्जीक्यूटिव मल्टीपल पोर्टफोलियो में काम करता है, तो हम पोर्टफोलियो वाइज फिल्टर ले सकते हैं। टेलीकॉलर, एक एग्जीक्यूटिव के मल्टीपल पोर्टफोलियो में काम करने के रीजन से उसके कई सारे टेलीकॉलर भी हो सकते हैं, तो वो टेलीकॉलर वाइज भी काम कर सकता है। बकेट, एक टेलीकॉलर के पास कई बकेट के केस होते हैं। Bucket one, two, zero, write off, तो वो बकेट का भी फिल्टर यूज कर सकता है। रिस्क क्लास, जैसे बकेट में फिल्टर मिलता है वैसे ही रिस्क क्लास में भी मिलता है। Risk band, high risk, medium या लो रिस्क के केस करने हैं, वो भी आप फिल्टर कर सकते हैं। लोन सेगमेंट, यह भी एक बकेट की तरह ही होता है। डीपीडी, कभी-कभी क्या होता है, डीपीडी हमें बैंक से डेली अपडेट होती है, तो आप अपडेटेड डीपी के हिसाब से काम कर सकते हैं। प्रोडक्ट, एक पोर्टफोलियो में कई सारे प्रोडक्ट हो सकते हैं, तो आप प्रोडक्ट के हिसाब से काम कर सकते हैं।
पॉस, आपको लगता है कि मुझे आज हाई पॉस के लिए काम करना है तो पॉस का फिल्टर यूज करके असेंडिंग डिसेंडिंग के हिसाब से काम कर सकते हैं। लास्ट मंथ बकेट, जो आप पर्टिकुलर केस कर रहे हैं उनका लास्ट मंथ का बकेट क्या था उसके फिल्टर को यूज कर सकते हैं। मैच एरिया, इसमें आप एरिया का फिल्टर यूज करके अपना दिन प्लान कर सकते हैं। तो कोई भी फिल्टर यूज करने के लिए फिल्टर को सिलेक्ट करके अप्लाई फिल्टर पर क्लिक करना है। तो वो फिल्टर होने के बाद जो रिजल्ट है वो आपके सामने आ जाएगा। यहाँ से आप कोई भी लोन नंबर सर्च कर सकते हैं। तो ये हुआ आपका लाइनर का काम। अभी लाइनर में आपको केस की जो डिटेल मिलती है वो मैं आपको कोई भी एक केस ओपन करके दिखा देती हूँ कि कैसे हमें लोन का डिटेल पेज मिलता है। तो देखिए, कोई भी लोन पेज मैंने ओपन किया तो आपको टॉप पर केस का स्टेटस दिख रहा है, उसके बाद कस्टमर का नाम, प्रोडक्ट लोन नंबर, उसके बाद कस्टमर का mailing address, office address, current organisation, area pin code, reference का एड्रेस अगर सिस्टम में है तो यहाँ शो होगा, रेफरेंस टू का एड्रेस। यहाँ आपकी लोन की ड्यू की इंफॉर्मेशन आ गई। टोटल पॉश कितना है, बकेट कितनी है, EMI total, EMI due, cheque, bounce charge और late payment, penalty, total due और रिस्ट बैंड क्या है। यहाँ आपको प्रोडक्ट का इंफॉर्मेशन दिख रहा है। Disbursal date, tenure product, model, registration number, engine number, chassis number और डीलर। तो ये सारी आपको लोन डिटेल पेज पर डिटेल दिख रही है। जितनी डिटेल आपको लाइनर में मिलती है उससे ज़्यादा डिटेल आपको यहाँ डिटेल पेज पर दिखाई गई है। तो ये हो गया आपका माई लोकेशन में सारे केस। एनसीटी, तो एनसीटी में आपके वो केस हैं जो आपके कॉलर ने कस्टमर को कांटेक्ट करने का अटेम्प्ट किया बट वो किसी भी रीजन से कस्टमर से कनेक्ट नहीं हो पाए। उस कस्टमर का नंबर नॉट रीचेबल है, स्विच ऑफ है, कस्टमर ने नंबर चेंज कर दिया, कोई भी एक रीजन हो सकता है जिसकी वजह से कॉलर उससे बात नहीं कर पा रही है, तो वो केस एनसी हो जाते हैं। तो एनसीटी में केस आने के बाद आपको वहां जाकर विजिट करना है, फिर आपको पता करना है कि उस केस पर आगे क्या करना है। जो भी आप कोड उस पर डालेंगे, फीडबैक आप अपडेट करेंगे, उसके हिसाब से उस केस का स्टेटस चेंज होगा कि वो अगली बार एनसीडी में जाएगा या वर्केबल में जाएगा, तो वहां से वो डिसाइड होता है। अगले वीडियो में हम आपको इसके आगे के प्रोसेस बताएंगे। Thank you.